तो है नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Sidhartha और आपको स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel technical kanha 2M पे। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे ही होंगे, अच्छे ही रहना दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं व्हाट्सएप के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया छः कूल फीचर्स के बारे में जो कि 2021 में इंट्रोड्यूस किए गए हैं। तो इन फीचर्स के बारे में मैं आज आपको सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बहुत ही ध्यान से देखिएगा वीडियो को, क्योंकि बहुत ही हेल्पफुल हो सकता है आप लोगों के लिए। तो और एंड तक भी ज़रूर देखिएगा और बीच में थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि अगर आप बीच में स्किप करेंगे तो आपको सारी जानकारी पता नहीं चलेगी। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आपको पता होगा व्हाट्सएप जो है वो फेसबुक के द्वारा ओन्ड है और Meta owned instant messaging app है, जिसके द्वारा आप इंस्टेंट किसी को मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पे अगर उसका व्हाट्सएप है। तो पहले हम बात करेंगे व्हाट्सएप पेमेंट के बारे में। तो व्हाट्सएप पेमेंट जो है, ये जो फीचर है ये 2020 में इंट्रोड्यूस हुआ था और it was ये भी अवेलेबल कर दिया गया था एंड्रॉयड और आईओएस यूज़र के लिए। और इसके ज़रिए आप पेमेंट डायरेक्ट रिसीव और सेंड कर सकते हैं यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के ज़रिए। व्हाट्सएप से डायरेक्ट आप किसी को भी पेमेंट सेंड और पेमेंट रिसीव कर सकते हैं। उसके बाद सेकंड फीचर की बात करें दोस्तों तो make voice and video calls on PC. तो इसके बारे में बात करें तो दोस्तों पहले आप अगर वॉइस और वीडियो कॉल करना चाहते थे तो आपको मोबाइल की मतलब स्मार्टफोन की ज़रूरत पड़ती थी, और लेकिन अभी आप डायरेक्ट पीसी से वॉइस और वीडियो कॉल कर सकते हैं, कोई भी स्मार्टफोन पे हो या दूसरे पीसी पे हो डायरेक्ट कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको व्हाट्सएप का ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा, आप विंडोज़ पे हो या मैक पे हो, और उसके अकाउंट आपके अकाउंट पे आपको लॉगिन होना पड़ेगा, तभी आप कर सकते हैं। व्हाट्सएप वेब पे वेब पे भी आप कर सकते हैं जाके, अगर आप वेब पे भी लॉगिन करते हैं तब भी आप कर सकते हैं। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा फीचर है। अभी आपको अगर वीडियो कॉल करना है तो आपको स्मार्टफोन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी बात करेंगे मल्टी डिवाइस सपोर्ट के बारे में। तो ये जो फीचर है दोस्तों ये बहुत ही अवेटेड फीचर है व्हाट्सएप का, जो क्योंकि हम अगर एक डिवाइस में लॉगिन करते हैं तो दूसरे डिवाइस में अगर लॉगिन करने जाते हैं तो जो पहला डिवाइस है उसे ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो जाता है, जिसके लिए हमको बहुत सी दिक्कत होती है और बहुत सारे लोगों को होती होगी, क्योंकि जिनके पास दो दो स्मार्टफोन है उनको दिक्कत हो, होती होगी, क्योंकि उनका दोनों ही फ़ोन में सेम व्हाट्सएप कभी-कभी लॉगिन होता है। तो अगर आप लॉगिन करना चाहेंगे तो आपको उसका क्लोन करना पड़ेगा, तभी आप लॉगिन कर सकते हैं, नहीं तो एक ही फ़ोन में आप दो व्हाट्सएप लॉगिन नहीं कर सकते, या मल्टी डिवाइस सपोर्ट आपको नहीं मिलता है, मतलब दो फ़ोन में भी आप एक साथ लॉगिन नहीं कर सकते तो एक ही आईडी से। तो उसके लिए भी ये फीचर आ चुका है दोस्तों। इसमें आपको मल्टी डिवाइस सपोर्ट देखने को मिलेगा, मतलब आप एक ही टाइम पे लैपटॉप, पीसी, टैबलेट सब पे लॉगिन रह सकते हैं, आपको इंटरनेट को बिना कनेक्ट किए हुए।
और ये यूज़र को बहुत ही हेल्प करने वाला है क्योंकि वो बहुत देर तक पीसी और लैपटॉप पे लॉगिन रह सकते हैं और एक ही टाइम पे। तो अभी चौथे फीचर की बात करें तो mute video before sharing on WhatsApp. मतलब अगर आप व्हाट्सएप पे कोई भी वीडियो शेयर करते हैं तो आप उसको म्यूट करके शेयर कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप ऐसे कोई जगह पे वीडियो शूट कर रहे हैं जिसमें बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा है तो आप उसको म्यूट करके भी वो वीडियो को अपने कॉन्टैक्ट्स को भेज सकते हैं ताकि उनको कुछ सुना ही नहीं नहीं पर वो वीडियो देख सकते हैं। तो आप उसको ये फीचर भी यूज़ कर सकते हैं। ये म्यूट फीचर बहुत ही अच्छा है क्योंकि बहुत सारे जगह ऐसे होते हैं कि जहाँ पे आप वीडियो शूट करते हैं लेकिन वहाँ पे बहुत सारे बैकग्राउंड नॉइज़ आते हैं, तो उसको आप काट सकते हैं इस फीचर से। और सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है व्हाट्सएप पे जो कि है, आपके जो चैट है उसको आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते आईओएस और से एंड्रॉयड पे और एंड्रॉयड से आईओएस पे आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत देता है ये। लेकिन अभी इसका भी फीचर आ चुका है दोस्तों व्हाट्सएप पे। व्हाट्सएप ने इसका जो फीचर है वो ये कर दिया, इंट्रोड्यूस कर दिया है और आप अभी आपके आईओएस से एंड्रॉयड पे ऑटोमेटिकली मतलब आराम से आपका जो चैट हिस्ट्री है वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, नहीं तो एंड्रॉयड से आईओएस पे भी कर सकते हैं। आपको खाली एक केबल की ज़रूरत पड़ेगी जो कि है USB type C to lightning cable, ये केबल की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद आप अपने ओल्ड एंड्रॉयड फ़ोन से न्यू आईफोन पे आपका डाटा जो है, जो व्हाट्सअप चैट है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसको करने के लिए आपका जो फीचर है वो सेटिंग्स मेनू के नीचे है और ये भी बहुत ही एक हेल्पफुल फीचर है जो कि अपने जो चैट है जो कि एंड्रॉयड से है, जो एंड्रॉयड इकोसिस्टम है उससे आईओएस पे जाते हैं तो उसके लिए उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल फीचर होने वाली है। तो अभी हम बात करेंगे व्हाट्सएप के डिसअपियरिंग मीडिया फाइल्स के बारे में। तो ये जो फीचर है ये भी बहुत 2021 में लॉन्च किया गया है और बहुत ही अच्छा फीचर है। मतलब इस पर एक ऐसा है कि अगर आपने एक बार उसको स्विच कर दिया, मतलब जो डिसअपियरिंग मीडिया फाइल्स है उसको आप स्विच कर दिया और आपने किसी को एक फ़ोटो भेजा था, भेजे हैं और उसको आप चाहते हैं उसको एक ही बार वो दिखे, दूसरी बार वो ना दिखे, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वो आपने इस फीचर को यूज़ करके अगर किसी को फ़ोटो सेंड किया है तो वो एक ही बार देख पाएगा, मतलब वो रिसीवर एक ही बार देख पाएगा, दूसरी बार ये फ़ोटो खुलेगा ही नहीं। तो ये फीचर बहुत ही अच्छा है। अगर आप किसी को एक ही चीज़ एक ही बार दिखाना चाहते हैं तो ये फीचर आप यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे आ, लेकिन उसके लिए आपको एक वन आइकन आता है, उस पर टैप करना पड़ेगा और उसके नीचे उसी पे आपको दिख जाएगा, ये जो व्हाट्सएप डिसअपियरिंग मीडिया फाइल्स है उसी पे आपको दिख जाएगा। तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को नीचे जाके सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि, और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे इस चैनल पे आपको ऐसी video tech related update video, job related update video हमेशा मिलते रहेंगे। और मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और गुड बाय।